सभी साथियों को नमस्कार करती हूँ। आज हम Hindi व्याकरण का चैप्टर निपात पढ़ेंगे। निपात किसे कहते हैं हम सबसे पहले ये समझ लेते हैं। ये प्रश्न जो है सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आते हैं, तो आप ये चैप्टर अच्छे से समझ लीजिएगा क्योंकि Hindi को समझने के लिए इसे समझना बहुत ही ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जो अविकारी शब्द, अविकारी शब्द होते हैं किसी शब्द या पद के बाद जुड़ करके उसके अर्थ में विशेष प्रकार का बल प्रदान करते हैं, उन्हें निपात कहते हैं। इसका एक मैं छोटा सा उदाहरण आपको बता रही हूँ। जैसे राम ही लिख रहा है, ही जो यहाँ पर शब्द है वो निपात है, यानी कि ये अविकारी शब्द है जिसमें कभी भी बदलाव नहीं आता है, कभी भी चेंज नहीं होता, वो अविकारी शब्द होते हैं। ही शब्द जो है वो ही ही रहेगा, वो कभी भी बदलेगा नहीं। तो राम ही लिख रहा है, ही यहाँ पर एक अविकारी शब्द है और निपात है। कई बार हम ऐसे बोलते हैं कि वह भिवानी ही जा रहा है, तो यहाँ पर ही फिर क्या हो गया, निपात हो गया। इसका एक और उदाहरण है कि भारत ही शांति प्रिय देश है। अब यहाँ पर उस पर बल आ रहा है कि भारत ही ऐसा है, हम ही वह व्यक्ति हैं जो हिंदू धर्म को मानते हैं या किसी भी चीज़ को मानते हैं। तो कई बार हम ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं, मैं ही हूँ वो, ही जो शब्द है यहाँ पर उस पर बल दे रहा है। उसके बाद आता है भी शब्द। भी शब्द भी यहाँ पर निपात है और अविकारी है, यानी जो कभी भी बदलता नहीं है। जैसे राम भी लिख रहा है, वह भी जा रही है, हम भी खाना खा रहे हैं। अब देखो यहाँ पर वह दिल्ली भी जा रहा है, भारत भी एक शांतिप्रिय देश है। तो जब हम भी शब्द का प्रयोग करते हैं तो यहाँ पर निपात यानी बल आ रहा है उस बात में, उस बात पर हम अपना बल दे रहे हैं कि ये चीज़ ऐसी है। उसके बाद तो शब्द जो है तो वह भी निपात के रूप में हम प्रयोग में लाते हैं। राम तो गया ही है, हम कई बार ऐसे बोल देते हैं कि ये काम तो हो ही रहा है, तुम पढ़ते तो बहुत हो किंतु अंक अच्छे नहीं आते हैं, पत्र लिख तो दो, पत्र लिख तो दो। तो ये इस तरह की चीज़ें जो हैं वो निपात कही जाएंगी। तो शब्द यहाँ पर क्या है, अविकारी है और उस पर बल दे रहा है बात पर। इसके अलावा एक निपात का शब्द जो है आ, वो है तक। तक शब्द का हम कैसे प्रयोग करते हैं, अरे भाई तुम आए तक नहीं। हम्म, तो इसमें भाषा पे बल आ रहा है ना। तो जब हम बल के लिए किसी शब्द का प्रयोग करते हैं, अविकारी शब्द का, अपनी बात का को हाँ, जो रखने के लिए है। कई बार हम ऐसे बोलते हैं उसने देखा तक नहीं। हम्म, तो तक शब्द का यहाँ पर निपात के रूप में प्रयोग में लाया जा रहा है। राम ने बुलाया तक नहीं, हम कैसे जाते।
हम्म फिर उसके बाद है मात्र और केवल, ये भी अविकारी शब्द है और निपात के रूप में प्रयोग में लाया जाता है। मेरे पास मात्र दो रुपये हैं, केवल दस रुपये में कुछ नहीं बनेगा, केवल ईश्वर भक्ति ही मनुष्य का सच्चा सहारा है। इस तरह के जब हम वाक्यों में इन अविकारी शब्दों का प्रयोग ला करते हैं तो ये निपात के रूप में हम प्रयोग में इसे लाते हैं। एक शब्द होता है भर, भर भी निपात होता है। कैसे? वह उसे जानता भर है। अब यहाँ पर देखो केवल जानता है, मात्र जानता है, तो ये बात बताने के लिए भर शब्द का प्रयोग किया गया है। पांच श्रेणी भर पढ़ जाऊं तो मेरा नाम हो जाएगा, हम्म कि मैं पांच क्लास पढ़ जाऊं तो मेरा नाम हो जाएगा। रत्ती भर, कई बार हम ऐसे बोलते हैं ना रत्ती भर, तो यहाँ पर भर शब्द जो है वो किसी भी बात पर जो है बल देता है, किसी शब्द के साथ जुड़ जाए तो उस बात पर बल प्रदान करता है, वह निपात है। आज के लिए बस इतना ही। Hindi व्याकरण के और Hindi से संबंधित सारे चैप्टर्स और मेरे ब्लॉग्स देखने के लिए मेरा चैनल माधवास कौशल क्लासेस सब्सक्राइब कर सकते हो। और जो हेल्थ से रिलेटेड हमारे ब्लॉग्स हैं या मेरे हमारे ब्लॉग्स हैं वो देखने के लिए आप मेरा चैनल महिमा गर्ग सब्सक्राइब कर सकते हो साथियों। साथ ही बेल बटन को प्रेस करना भी मत भूलिएगा, साथ ही शेयर भी कर दीजिएगा, क्योंकि ये जानकारी हमेशा आपकी Hindi भाषा में काम आती है। जय हिंद, जय भारत।